हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप घर पे अच्छे से होंगे। तो मेरे बच्चे, आज के जो फाइव एमसीक्यूज मैं लेके आया हूँ Trigonometry चैप्टर से, दे आर फ्रॉम एक्सरसाइज 8.4। अब 8.4 में जो क्वेश्चन नंबर 5 है, अब ये मत सोचना मैं <laughs> क्वेश्चन नंबर 5 में से भी कुछ पार्ट लेके आया हूँ, no. Question number 5 very important, उसमें टोटल 10 पार्ट्स हैं, सभी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब उसमें मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं आपको चार क्वेश्चन बता दूँ ये वाले इंपॉर्टेंट है तो वो आए ना। क्वेश्चन नंबर 5 के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, सभी क्वेश्चंस आपको बार बार प्रैक्टिस करने हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे सीबीएसई बोर्ड के, तो आप देखेंगे यार क्वेश्चन नंबर 5 से कम से कम एक क्वेश्चन आया होता है। अब कौन सा आएगा कोई नहीं जानता, तो इसलिए क्वेश्चन नंबर 5 के आपको सभी पार्ट अच्छे से कर लेने। और बाकी वाले जो क्वेश्चंस हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर फोर्थ है वो खुद ही एमसीक्यू है, वो सारा कर लो आप। तो वही क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। और यहाँ पर आ, कुछ क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन नंबर 5 है, ये क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 1 जैसा है जो आपके 8.4 में है, लेकिन क्वेश्चन नंबर 1 को करने में बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे कन्वर्ट करें किसी रेशो को दूसरी रेशो में। तो वो यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन नंबर 5 में एक शॉर्टकट बताने वाला हूँ, उस शॉर्टकट को आपको ध्यान से समझना होगा। उसमें फंडामेंटल आइडेंटिटी यूज होंगी जो आपको पहले से आती हैं, अब हम सबको वो याद हो चुकी हैं, आप सबको वो याद है, ठीक है। तो देखें क्वेश्चन नंबर 1 से हम शुरुआत करते हैं। वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी सिंपल। इसमें ऑप्शन है आपके 0, 1, 2 एंड माइनस वन। तो इस चीज को आपको सिंप्लीफाई करना होगा, तो करो स्टार्ट सिंप्लीफिकेशन। टैन, सेक, यहाँ कॉट, यहाँ कोसेक, इनको साइन कॉस में लिख दो। सिंप्लीफिकेशन करो, अपने आप आपका आंसर बैठ जाएगा। मेरे बच्चे जैसे क्वेश्चन नंबर 1 आप देख रहे हैं, तो मैं इसकी सिंप्लीफिकेशन यहां कर रहा हूं। Tan you can write sine by cos, sec you can write 1 by cos, done. Then next cot को आप लिख सकते हैं कॉस बाय साइन और कोसेक को लिख सकते हैं 1 बाय साइन। पहला स्टेप हो गया। फिर उसके बाद एलसीएम एलसीएम ले लो। जैसे इसका एलसीएम आपका कॉस आ गया, ये कॉस 1 के पास चला जाएगा, यहाँ आपके पास आ गया साइन, यहाँ पर आ गया 1। इसका एलसीएम आपका साइन आ गया, यहाँ साइन 1 के पास चला जाएगा, यहाँ पर आ गया cos minus one. Second step okay. अब यहाँ पर जो आपका नेक्स्ट स्टेप होगा उसको ध्यान से समझना है मेरे बच्चे। ये है आपका साइन प्लस कॉस, ये भी आपका साइन प्लस कॉस, ये टर्म ये टर्म बिल्कुल सेम है। और यहाँ देखो प्लस वन लिखा है, यहाँ माइनस वन लिखा है, तो इसको आप फील करो कि ये लिखा हुआ है a plus b into a minus b. Cos plus जो साइन है उसको ए बोल दो और वन को आप बी बोल दो, तो a plus b a minus b, वो वाला आइडेंटिटी इसमें आप लगाइए। तो आप देखेंगे, आप लिखेंगे फिर a square minus b square, a और ये b, a square minus b square, done. उसके बाद ये नीचे साइन कॉस है, ये इनटू में रहेगा।
अब इस चीज को आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दीजिए, यानी इसका होल स्क्वायर ओपन कर दीजिए। तो it is a square, cos लिख लो पहले, साइन उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। It is a square plus b square plus two a b plus two a b sine into cos और माइनस वन अलग से, होल डिवाइड में चल रहा आपका साइन और कॉस। अब बताइए साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर का सम कितना होता है, वन, फर्स्ट फंडामेंटल आइडेंटिटी, ये आपका वन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद टू टाइम साइन कॉस और यहाँ पे आपका माइनस वन, डिवाइड में चल रहा है साइन कॉस। मेरे बच्चे वन और वन आपका कैंसिल हो गया, साइन कॉस साइन कॉस ये भी आपस में कैंसिल होंगे, सिर्फ आपका टू बच रहा है, तो two is the right option. Simplification करते रहना है, मिस्टेक नहीं करनी आपने, कोई सिली मिस्टेक नहीं करनी, सिंप्लीफाई करते जाना, ऑप्शन आपका हंड्रेड वन परसेंट सही बैठेगा ही बैठेगा, ठीक है। अपने आप पे विश्वास रखना आपने। अनदर क्वेश्चन नंबर टू, ये भी इस जैसा है, थोड़ा सा आपको इसमें भी सिंप्लीफिकेशन करना होगा। इसमें भी आप चेंज कर लो, सेक को वन बाई कॉस में और यहां पर टेन को लिख लो साइन बाय कॉस, राइट, और ये तो ऑलरेडी साइन में, इसको मत छेड़ो। इसको सिंप्लीफिकेशन किया तो कॉस सेम है, डिनोमिनेटर एलसीएम आ गया, वन प्लस साइन। तो आप न्यूमिनेटर पार्ट को देखो, यहाँ फिर से आइडेंटिटी बन गई a plus b a minus b, that is a square minus b square, a square minus b square divide by cos. अब बताइए one minus sine square, sir ये तो कॉस स्क्वायर होता है, divide by cos, a cos cut जाएगा तो ए कॉस बचेगा, तो इसका आंसर कॉस है, ठीक है, छोटा सा था ये, देखो कहीं है cos, D part, D part is the right option. Now the next is question number three, ये तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है। वन प्लस टेन स्क्वायर, ये तो खुद में आइडेंटिटी लिखी उसने, one plus tan square A को आप लिख देंगे sec square A, one plus cot square ये आपका रहता है कोसेक स्क्वायर ए। अब देखो ऑप्शन में आपको मिला कोई नहीं, अभी तक नहीं, मतलब इसकी सिंप्लीफिकेशन अभी और आगे चलने दो। मेरे बच्चे, मेरे बच्चे ये सेक स्क्वायर किसका रेसिप्रोकल होता है, कॉस का, तो इसको नीचे ले आओ तो ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर, ठीक है, सेक को नीचे ले आया कॉस स्क्वायर हो गया। कोसेक किसका रेसिप्रोकल होता है, साइन का, कोसेक को ऊपर ले जाओ ये साइन बन जाएगा, तो it is sine square A. ये ऑप्शन है सर, ये भी ऑप्शन नहीं है, बस साइन बाई कॉस कितना होता है, टेन, तो ये टेन बन जाएगा, स्क्वायर है ऊपर तो स्क्वायर अपनी जगह रहेगा, टेन स्क्वायर है, ये ऑप्शन है, बिल्कुल है, D part, simple. Question number fourth, ये तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है। यहां क्या लिखा है सेवन, यहां क्या लिखा है सेवन, दोनों में सेवन ले लो कॉमन, सेवन ले लो कॉमन, सर ले लिया कॉमन, पीछे क्या बचा sec square A minus tan square A. कई बार ऐसे क्वेश्चन ना माइंड में क्लिक नहीं होते, हम अलग ही कुछ सिंप्लीफिकेशन करना स्टार्ट कर देते हैं, इसको कॉस में लिख देंगे, इसको साइन बाई कॉस लिख देंगे, सिंप्लीफिकेशन चलना स्टार्ट हो जाएगी। मेरे बच्चे ध्यान रखना है, फंडामेंटल आइडेंटिटी यहाँ डायरेक्ट बनी हुई है, सिर्फ आपने सेवन कॉमन लिया तो sec square minus tan square ये होता ही वन, That's all, seven is answer. ठीक है, ऑप्शन इसके मैंने नहीं लिखे, seven is the right option, जो भी इसमें ऑप्शंस होंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बट कई बार स्टूडेंट्स इसको थोड़ा सा लेंथी कर देते हैं। लेंथी बिल्कुल नहीं करना है। इस क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है कि tan ए को आपको कोसेक रेशो में लेके आना है। अब देखो इसमें से आप कोई टर्म बना सकते हैं, नहीं तो फिर नन ऑफ these हो जाएगा। तो फिलहाल हम ये मान के चलेंगे कि tan ए को मैं कोसेक में बनाने की कोशिश करूंगा, जो कि एज ए दो स्टेप में हो जाएगा। ठीक है, देखो tan ए क्या वन बाई कॉट ए होता है? बिल्कुल, tan का जो रेसिप्रोकल है वो कॉट है, tan और कॉट एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, तो tan ए को मैंने ये लिख लिया। अब मेरे को ये बताओ cosec square A minus cot square A ये किसके इक्वल होता है? वन। आपकी थर्ड फंडामेंटल आइडेंटिटी जो आप पढ़ते हो टेंथ क्लास में, cosec square A minus cot square is one. तो यहां से मैं अगर कॉट की वैल्यू निकाल लूं तो वो क्या होगी बच्चे? वन इधर आ गया, कॉट स्क्वायर में उधर ले गया, इसका स्क्वायर मैं इसके ऊपर लेके आ गया, cosec square A minus one is equal to cot A. बस आपको अगर ये आइडेंटिटी आती है, ये आइडेंटिटी अगर आपको आती है तो आप बड़े मजे से कॉट ए की वैल्यू को निकाल लेंगे और आप इसमें वो वैल्यू डाल देंगे। तो देखिए यहां पर ये वैल्यू आ गई cosec square A minus one. क्या ये ऑप्शन है यहां पर? चेक करो। Yes, C part is the right option. आते समझ? तो ये है एक शॉर्टेस्ट वे इस क्वेश्चन को दो स्टेप में निपटाने का, बस आपको ये आइडेंटिटी आनी चाहिए।